नमस्कार दोस्तों, आज एक नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। देखिए, आज का वीडियो हैंड सैनिटाइजर के ऊपर है। आपने सैनिटाइजर का इस्तेमाल बहुत किया होगा, विशेषकर कोरोना के दिनों में साफ सफाई का विशेष ध्यान रखने का प्रयास किया होगा, क्योंकि कहते हैं कि डर वो चीज़ है जो क्या कुछ नहीं करा देती है। तो डर के मारे हमने साफ सफाई को बहुत ज़ोर शोर से अपनाया था और आज की तारीख में ऐसा देखने में आ रहा है कि लोग एक बार फिर से साफ सफाई को थोड़ा सा नज़रअंदाज कर रहे हैं। तो ये है सैनिटाइज़र के ऊपर वीडियो है। और देखिए, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल यदि आपके आसपास पानी न हो, साबुन न हो तो करना जो है श्रेयस्कर होगा। वैसे हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल आप दिन में एक से दो बार, विशेषकर आप जैसे भोजन लेने जा रहे हो तो भी आप कर सकते हैं। दिन भर आप काम कर रहे हैं और आपका हाथ गंदा हो गया हो और पानी आसपास न मिल रहा हो तो उस स्थिति में सैनिटाइज़र का इस्तेमाल काफ़ी प्रासंगिक होता है, अच्छा होता है। देखिए, कई बार क्या होता है कि हम लोग भूल जाते हैं, कोई चीज़ ध्यान नहीं रहता, सतर्क रहना छोड़ देते हैं, तभी समस्या जो है आ जाती है। एक कहावत है कि जापान में एक बार प्रतियोगिता हुई थी, एक बहुत बड़ा वृक्ष था और उस वृक्ष के टॉप पर पहुँचने की प्रतियोगिता थी वो, और उसमें यह था कि जो सबसे टॉप पर पहुंचेगा उसे इनाम दिया जाएगा। कई प्रतिभागी आए और जो नीचे चार पांच लोगों की ज्यूरी बैठी हुई थी, निर्णायक बैठे हुए थे, अंत में जो टॉप पर पहुंचता था उसके लिए ये था कि भाई हाथ एक बार हिला दे, हम लोग यहाँ से देख लेंगे और फिर उस पॉइंट को हम नोट कर लेंगे कि भाई तुम यहाँ से सबसे ऊंचाई पर हो। और इस तरह से निर्णायक मंडल जो था वो उसे डिसीजन लेना था। एक व्यक्ति बिल्कुल टॉप पर पहुंच गया और इतना ऊपर हो गया वो कि वहां से वो आवाज़ भी नहीं लगा पा रहा था, और जैसे ही टॉप पर पहुंच गया वैसे ही नीचे जो ज्यूरी थी उन्होंने ऊपर देखना बंद कर दिया। अब वो बेचारा परेशान वहां पर सोचे यार इनको मैं कैसे बताऊं कि मैं सबसे टॉप पर हूँ, देख तो लो। थोड़ा सा ये बोले तो हवा के कारण वो हिलने लगे। बेचारा परेशान हो गया, एक डेढ़ मिनट के आसपास वहाँ पर टिका रहा। उसके बाद धीरे धीरे वो नीचे उतरने लगा और जब वो नीचे उतर ही रहा था, बिल्कुल बस अब ज़मीन पर ही आने वाला था, तो ज्यूरी के सदस्यों ने उसे कहा कि भाई देखना थोड़ा संभाल के। वो थोड़ा क्रोधित हुआ, बोला जब मैं टॉप पर था और मैं बहुत प्रयास कर रहा था कि आप लोग सुन लें और मेरी बात को समझ लें, मैं यहाँ पर आ गया हूँ तो आप लोगों ने देखा ही नहीं और अब यहाँ पर बोल रहे हैं आपकी संभाल के। तो देखिए, जूरी ने जो उत्तर दिया वो बड़ा प्रासंगिक है। लोगों जो निर्णायक मंडल में लोग बैठे थे उन्होंने जो उत्तर दिया वो ये था कि जब तुम टॉप पर थे तब तो तुम्हें बताने की ज़रूरत ही नहीं थी, तुम अपने आप ही सतर्क थे। गलती कब होती है? गलती तब होती है जब हम लेजी हो जाते हैं, सुस्त हो जाते हैं और मान लेते हैं कि ओहो अब तो मैं बिल्कुल पास में आ गया। तो इसलिए सतर्क रहना यहाँ ज़रूरी है। हमने तुम्हें देख लिया था, तुम टॉप पर हो, हमारा काम ही है ये यहाँ से देखना कि कौन सबसे ऊपर तक गया। हालांकि उसे पुरस्कार दिया गया, लेकिन कहानी का जो शिक्षी शिक्षा है वो यही है कि हमें तब जब ज़्यादा सतर्क होना चाहिए, जब हमारी, हमको लगे कि अब तो बिल्कुल हमने मंजिल पा ही ली है। तो देखिए, आज की तारीख में कोरोना तो बहुत दूर है, साफ सफाई का सब लोग विशेष ध्यान दे भी रहे होंगे, लेकिन निसंदेह रूप से कुछ कमियां आई हैं। तो अब मैं वीडियो के माध्यम से यही प्रयास है कि साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें, हाथ को दिन भर में दो से तीन बार धोएं ताकि बैक्टीरिया का जो संक्रमण है वो हम पर हावी ना हो। तो वीडियो का उद्देश्य यही है कि जब हमारी सतर्कता कुछ कमज़ोर होती है तभी दुर्घटना जो है वो घट जाती है। उम्मीद की एक छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।